नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel sandeepdubey cgpsc में। आज हम लोग छत्तीसगढ़ का तीसरा एमसीक्यूज लगाने जा रहे हैं, इसका तीसरा पार्ट है, ठीक। इससे पहले अगर आपने पहला और दूसरा पार्ट नहीं देखा तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको ये मिल जाएगा, पहला चीज़। दूसरा चीज़, अभी आरक्षण को लेकर भी बहुत गर्माहट चल रहा है, तो इसके विषय में मैंने पूरी जानकारी दे दी है, क्या राज्य पत्र में था, राज्यपाल महोदय ने साइन किया कि नहीं, क्या मुद्दा था, आप कृपया करके इसको डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा। अब अब मुद्दा जो भी रहे, आपको आपकी स्टडी के लिए तैयारी करनी होगी। आपका एग्जाम 12 फरवरी को है, संभावित तिथि है, संभवतः ये दिन इसी दिन एग्जाम होगा, तो आप उसको बेस बना के चलिए। अब स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? देखिए लिखा है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार छत्तीसगढ़ में वनों का जो क्षेत्रफल है अंठावन सात बहत्तर है, तो क्या ये सही है? तो सबसे पहले मैं बता दूं ये कथन गलत है, क्योंकि अंठावन हजार सात सौ बहत्तर नहीं है ये, ये जो है ना, ये मेरे ख्याल से ओ, हाँ उनहत्तर उनसठ सात बहत्तर है, तो ये एकदम माइनर मिस्टेक है, यहाँ पर नौ होना चाहिए था। तो पहला कथन गलत, ठीक। प्रदेश में भौगोलिक क्षेत्र, भौगोलिक क्षेत्रफल में कितना प्रतिशत वन आच्छादित है? चौवालीस दशमलव दो एक प्रतिशत, हाँ तो ये सही है। तो दूसरा कथन सत्य है और पहला कथन असत्य है, तो इसका answer क्या आएगा? ऑप्शन नंबर डी। ऐसे ही प्रश्न आएंगे भाई, तो आपको अपना तैयारी इजी टू मॉडरेट नहीं, मॉडरेट टू डिफिकल्ट रखना होगा, ठीक है। वन के क्षेत्रफल और वनावरण के दोनों के लिहाज से छत्तीसगढ़ का जो स्थान है ना वो तीसरा है, इसको ध्यान में रखना। पहला मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़। ओके, अब दूसरे प्रश्न में आते हैं, देखते हैं कि कौन सा सुमेलित है। देखिए प्रशासनिक आधार पर यहाँ कुछ कुछ बताया गया है कि आरक्षित, संरक्षित और अवर्गीकृत वन, वनों के बारे में देखते हैं इसमें, ठीक है। देखिए आरक्षित वनों का जो प्रतिशत दिया ना पच्चीस सात बयासी, ये सही है। संरक्षित के बारे में बात करूं तो संरक्षित में जहां चौबीस, यहाँ तेईस दिया ना, तेईस छत्तीस, तेईस छत्तीस, तो एक्चुअल में ना ये जो है वो चौबीस छत्तीस है, चौबीस छत्तीस, तो थोड़ा आपको तो इसको याद करना पड़ेगा। तो दूसरा गलत है, पहला सही है। और अवर्गीकृत वनों में ना जो क्षेत्रफल दिया है नौ हज़ार नौ सौ चौवन, तो ये सही है। तो कुल मिला के ए और सी सही है, बी गलत है, तो इसमें आपको answer होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और सी सही, ठीक है। अगला बात करते हैं, आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार वानिकी क्षेत्र में जो सकल घरेलू उत्पाद है मतलब जीएसडीपी कितना प्रतिशत है? तो आपको ऑप्शन दिया तीन दशमलव सात चार, दो दशमलव सात चार, एक दशमलव पाँच और दो दशमलव पाँच सात। तो इसका answer आपको बताना है। तो इसका answer होगा, इसका मैं डायरेक्टली आपको answer बता दूं, दो दशमलव सात चार प्रतिशत, ठीक है। अगला प्रश्न कि आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार वानिकी क्षेत्र में जो सकल घरेलू उत्पाद है कितना प्रतिशत का वृद्धि हुआ है? तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो इसका answer है वन पॉइंट फाइव सेवन, एक दशमलव पाँच सात। तो इसको दोनों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक। कुछ महत्वपूर्ण नाम दिए हैं जैसे बीजा, साजा, धाड़वा, महुआ और वैज्ञानिक नाम। तो थोड़ा ये डिफिकल्ट है, मैं आपको बता देता हूँ, जहां पर आपको लगे तो इसको आप लिख के रख लीजिएगा।
ठीक है, बीजा, साजा, धावड़ा, महुआ। तो अगर मैं बात करूं, अगर मुझसे पूछोगे ना तो मैं साजा बस का जानता हूं। साजा का क्या है? टर्मिनेलिया टोमेंटोसा। तो मैं बी का देखूंगा एक, बी का देखूंगा क्या एक, तो देखिए बी का एक कहाँ है, इसमें है क्या नहीं है, इसमें है, इसमें है क्या नहीं है, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं। तो कुल मिला के इसका answer क्या होगा भाई? Option number B. तो अगर आपको एक भी याद है ना तो ऐसे प्रश्न में एक आध का तो answer आपको पता होना चाहिए ताकि उसको एलिमिनेट करके बना ले। तो इसका answer क्या आएगा? Option number B. तो बीजा का क्या होगा भाई? प्लेटोकार्पस। ओके, साजा का जैसे देख ले टर्मिनेलिया, ठीक, और धावड़ा, तो इसका क्या होगा? एनगाइसिस। और महुआ, महुआ का मधुका, तो महुआ से मधुका भी पकड़ सकते हैं। तो इस प्रकार से इसको ध्यान में रखना है। अगले प्रश्न में जाते हैं। अच्छा, आपसे मैं कृपया करके अनुरोध करता हूं कि अगर आप इस चैनल में नए होंगे तो कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ये सीरीज चलते रहेगा। अगला प्रश्न है कि शेर का, फिर से वही बात है, वैज्ञानिक नाम के बारे में देखते हैं। शेर कौन सा सही है ये बताना है, कौन सा जोड़ी सुमेलित है। तो मैं आपको बता दूं, शेर का वैज्ञानिक नाम है पैंथेरा टिग्रिस, बिल्कुल सही। नील गाय को बोला जाता है क्या? ट्रेगो क्रेमेलस, टेगो केमेलस, ठीक है, बोसेलाफस ट्रेगो केमेलस, ठीक। तो ये दोनों को आपको ध्यान में होना चाहिए, ठीक। ये तो कम से कम ध्यान में रखना, नोट करके रख ही लेना, थोड़ा नया क्वेश्चन है। जंगली सुअर को क्या बास गौरस कहते हैं? नहीं, तो ये गलत होगा सी। और सांभर को बोला जाता है यूनिकोलर, ठीक, सेवरस यूनिकोलर। तो इस प्रकार से इसका answer आएगा ए बी डी। आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि जंगली सुअर का वैज्ञानिक नाम क्या है, ठीक। अगला, होम हर्बल गार्डन योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो होम हर्बल गार्डन योजना के बारे में आपको कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट को जानना चाहिए, ठीक है। इसमें आप चीज़ों को समझ सकते हैं, देख सकते हैं। देखो इसके बारे में बता दूं, ये प्राथमिक स्वास्थ्य उपचार हेतु औषधि पौधों का वितरण करता है, ये Current affairs का पार्ट है, ओके। और इस योजना के तहत अड़ूसा, तुलसी, गिलोय, एलोवेरा आदि पौधे को शामिल किया गया है। तो पहला और दूसरा सही है। तीसरा देखते हैं, औषधि पौधों का उपयोग जटिल रोगों के उपचार के लिए करना, तो ये उसका उद्देश्य नहीं है ना, उसका संग्रहण करना, उसको शामिल करना ये तो है, लेकिन उसका जटिल रोगों का उपचार करना ये गलत है। तो इसका answer होगा पहला दूसरा सही है, ठीक, तो ऑप्शन नंबर सी। प्रदेश में अगला प्रश्न, प्रदेश में वनों की जो पादपी विशेषताओं के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। पहला उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती और दूसरा शुष्क पर्णपाती। तो क्या ये सही है, बताना है आपको। तो इनमें से दोनों कथन सत्य होगा, क्योंकि ये इक्यावन प्रतिशत भाग में फैला हुआ है ये, और लगभग सैंतालीस या अड़तालीस के आसपास, तो ये दोनों कथन सत्य है, तो ऑप्शन नंबर ए। प्रदेश के कितने वर्ग किलोमीटर में सागौन का क्षेत्रफल फैला हुआ है, तो आपको बताना है इसके क्षेत्रफल के बारे में। देखिए इससे पहले वाला क्वेश्चन को मैं थोड़ा डिटेल कर देता हूँ, थोड़ा ध्यान में रखना। ये लगभग सैंतालीस प्रतिशत के आसपास वाले क्षेत्रफल में, मतलब इतना प्रतिशत में फैला हुआ है। यहाँ पर वर्षा जो होती है ना, सौ से सौ से डेढ़ सौ ठीक, सेंटीमीटर के आसपास होती है। और ये जनरली उत्तरी और दक्षिणी छत्तीसगढ़ के वृत्त में ना, वन वृत्त में पाया जाता है और इसी के अंतर्गत साल और सागौन वन को आपको देखने मिलेगा, ठीक है। और दूसरे के बारे में बात, तो अगर मैं शुष्क पर्णपाती क्षेत्र के बारे में बात करूँ तो यह वर्षा लगभग 75 से 100 सेंटीमीटर के आसपास होता है और इक्यावन प्रतिशत क्षेत्र में फैला हुआ है। तो ये छत्तीसगढ़ का जो मुख्य है ना, जो छत्तीसगढ़ का प्रायद्वीपीय प्रदेश, वहाँ पर से आपको प्राप्त होगा, देखने मिलेगा। अब बात करते हैं अगले प्रश्न में, सागौन वनों की प्रतिशत। देखिए इसमें आपको तीन चीज याद रखना है, साल वन, साल, सैगोन, सागौन और एक याद रखना आपको है मिश्रित वन। तो यहाँ पर जो साल वनों की जो प्रतिशत है, प्रतिशत के बारे में बात करूँ तो 40% में फैला है पहला चीज तो, और ये चौबीस चौबीस चार, तो इसका क्षेत्रफल को अगर मैं बता दूं साल वनों का, साल वनों का चौबीस चौबीस चार, चौबीस हजार चौबीस सौ सॉरी चार, मतलब चौबीस हजार दो सौ चौवालीस, तो चौबीस चौबीस चार याद रखना, ठीक। और ये जो साल वन है एक प्रकार का पतझड़ वन है, इसको भी आप एक फैक्ट के रूप में देख सकते हैं, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ सैगोन वन के बारे में। तो सैगोन वनों का जो प्रतिशत है वो लगभग नौ दशमलव चार दो प्रतिशत है और ये छत्तीसगढ़ में संभवतः छप्पन तैंतीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, इसको याद रखना। खुरसेल घाटी जहाँ पर सर्वोत्तम प्रकार के सागौन पाए जाते हैं ना, प्रसिद्ध है, तो ये फैक्ट है। और मिश्रित वन सर्वाधिक क्षेत्रफल में है छब्बीस जीरो छब्बीस, एक्चुअल में अट्ठारह, लेकिन इतना याद रखना। और ये कितने प्रतिशत में फैला हुआ है? लगभग तिरालीस दशमलव एक छः प्रतिशत। तो प्राकृतिक बहुलता के आधार पर तीन भागों में इसको बांटा जाता है। अगला प्रश्न के बारे में बात करते हैं, छत्तीसगढ़ में वन नीति कब से लागू हुई? छत्तीसगढ़ में वन नीति छत्तीसगढ़ बनने के एक वर्ष पश्चात, मतलब 2001 में। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, साराडीह बैराज किस स्थल में स्थित है? तो साराडीह बैराज के बारे में बताना है, जांजगीर चांपा है, सक्ती है और केरा है। तो वर्तमान में जो नया जिला बना है ना सक्ती, तैंतीसवां क्रम का, तो जो साराडीह बैराज है ना, अब आपको जांजगीर चांपा में देखने नहीं मिलेगा, आपको देखने मिलेगा सक्ती जिला में। तो इसका answer क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, प्रदेश में वनों की पादपीय विशेषता के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है? पुनः वही क्वेश्चन है, इसका answer आएगा दोनों सत्य है। देखो बताना है कौन सा कथन सत्य है। छत्तीसगढ़ राज्य वन क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथा स्थान रखता है पहला, और राज्य के वन आवरण की दृष्टि से तीसरा स्थान रखता है। देखिए मैं आपको इसका सोर्स के साथ इसमें मैं बात करता हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है। छत्तीसगढ़ राज्य में वन का क्षेत्रफल है चौथा है, हाँ वास्तविक रूप से ये चौथा है, लेकिन पीएससी इसका answer क्या लेता है? पीएससी इसका answer लेता है तीसरा, ठीक। साथ ही वन आवरण की दृष्टि से देश में कौन सा स्थान रखता है? तीसरा, और पीएससी इसका भी answer लेता है तीसरा। तो ये थोड़ा विवादास्पद है, लेकिन इस कथन के हिसाब से दोनों सत्य है, चौथा और तीसरा। लेकिन जब भी पीएससी में क्वेश्चन पेपर के रूप में फॉर्मेशन लेगा तो इसका answer क्या आएगा? थर्ड ही आएगा, आप थर्ड ही लगाइएगा। तो इसका answer क्या आएगा? इस, इस ऑप्शन के विकल्प में बता दो तो दोनों सत्य हैं, अदरवाइज पहला सत्य है, दूसरा सत्य है और पहला असत्य है।
देखिए अगर यहाँ पर जो चौथा लिखाया गया है तो किस आधार पर लिखाया गया है, तो आपको मैं बता दूं वन क्षेत्रफल में छत्तीसगढ़ का जो स्थान है सबसे पहले भारत मध्य प्रदेश आएगा, ठीक, मध्य प्रदेश, उसके बाद आएगा महाराष्ट्र, ठीक, उसके बाद आएगा ओडिशा, ओडिशा, और उसके बाद आएगा अपना प्यारा छत्तीसगढ़ सीजी। तो कुल मिला के इस क्वेश्चन की बिहाफ में तो चौथा सही है, क्योंकि आप इसको जब पढ़ेंगे ना आर्थिक सर्वेक्षण को, या जो वन रिपोर्ट आता आया है 2017 2019 का देहरादून का, है ना, कौन सा क्रम का था इसको भी बता देना भाई आप, ठीक। तो ये जो रिपोर्ट के आधार में ये तो बताया गया है, लेकिन छत्तीसगढ़ इसका answer मतलब सीजी आयोग, छत्तीसगढ़ राज्य सेवा आयोग इसका answer तीसरा ही लेता है। तो बताइएगा इसका answer क्या लेना चाहिए, ये क्वेश्चन आपके लिए समझना, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, जैव भौगोलिक दृष्टिकोण से छत्तीसगढ़ राज्य में जो जैव क्षेत्र है किसे किसे शामिल किया गया है? ऑप्शन है डेक्कन क्षेत्र, डेजर्ट और तराई। तो मैं आपको बता दूं कि छत्तीस देखो भौगोलिक दृष्टिकोण से छत्तीसगढ़ राज्य को जो जैव क्षेत्र में शामिल किया गया है वो सिर्फ तराई क्षेत्र में शामिल किया गया है, ना ही डेक्कन ना ही डेजर्ट। तो डेजर्ट अगर समझते हैं तो आप राजस्थान वाला एरिया ले लो, ठीक। तो कुल मिला के ये तो ऑलरेडी गलत हो जाएगा दूसरा, और डेक्कन लगभग महाराष्ट्र को कवर करता है, छत्तीसगढ़ में नहीं पहुंच पाता। तो इस प्रकार से इसको ध्यान में रख के तराई वाले क्षेत्र में आपको इसको लेना है। तो इसका answer क्या है? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है। ISFR Indian state forest report 2021 के संबंध में कुछ कथन दिया है, बताना है कौन सा कथन सही है और कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है। पहला कथन दिया हुआ है कि देश में वनों और पेड़ों का जो क्षेत्रफल है बाईस छियासठ, बाईस मतलब दो हज़ार छः सौ, दो हज़ार दो सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर की बढ़ोतरी हुई है, तो ये तो सही है, ठीक है। छत्तीसगढ़ राज्य में 110 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में वृद्धि हुई, तो ये 110 नहीं 105 है, तो आपको इतना डिटेल में तो रखना पड़ेगा। और वन क्षेत्रफल की वृद्धि के आधार पर छठवां स्थान है, तो बिल्कुल सही, क्योंकि पहला में आपका तेलंगाना, फिर आपको आंध्रा, ऐसे करके झारखंड, गोवा वगैरह सब के साथ ये छठवां स्थान रखता है। तो कुल मिला के ये पहला और तीसरा सही है और दूसरा गलत है। अगला प्रश्न देखते हैं कि बांस वनों के संबंध में कुछ कथन दिए हैं, उसके बारे में बताना है कि छत्तीसगढ़ में बांस वन का क्षेत्रफल पाँच सॉरी छः पाँच पाँच छः वर्ग किलोमीटर है, तो बिल्कुल सही। और छत्तीसगढ़ में इसका सर्वाधिक विस्तार है कौन से बांस का? डेंड्रा कुलामस, डेंड्रा कुलामस, तो ये भी सही है। और इसे आदिवासियों का सोना कहा जाता है, हरा सोना, तो याद रखना ये तीनों कथन बिल्कुल सत्य थे। इसका answer क्या आएगा? ऑप्शन नंबर डी। तो आप एक बात बताइए, तेंदू पत्ता को, तेंदू पत्ता को क्या कहा जाता है? तेंदू पत्ता को क्या कहा जाता है? ठीक है। छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज का गठन कब हुआ? इसका answer मैं आपको बता दूं, इसका answer होगा छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज का गठन छत्तीसगढ़ के गठन होने के एक दिन पूर्व होता है, मतलब इकतीस अक्टूबर दो हज़ार को। ठीक, अगला, छत्तीसगढ़ राज्य में औद्योगिक परियोजना मंडल के अंतर्गत किन्हें शामिल किया गया है? तो देखिएगा, ठीक है, छत्तीसगढ़ में कुल वन मंडल कितने हैं? वन परियोजना मंडल नौ, जिसमें से तीन क्या है? औद्योगिक परियोजना मंडल। चौथा भी घोषित करने के बारे में सोच रहे थे तो सुकमा है मेरे ख्याल से। तो याद रखना, अभी वर्तमान में कुल नौ परियोजना मंडल में तीन औद्योगिक परियोजना मंडल है, जिसमें कोरबा, रायगढ़ और जगदलपुर आएगा। तो इसका answer क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी, एक, तीन और चार। ठीक है, उसी से संबंधित एक प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ राज्य में कुल वन परियोजना मंडल कितना है? तो इसको ध्यान में रखना, जीरो नौ मतलब नौ, जिसमें तीन वन औद्योगिक परियोजना मंडल है। कौन कौन सा, पुनः मैं बता दूं आपको, कोरबा, रायगढ़ और जगदलपुर। ठीक है, अगला, निम्नलिखित के क्षेत्रफल के बारे, बारे में बताना है कि कौन सा सुमेलित है, सुमेलित करके दिखाना है। तो मैं इसका answer आपको मैं सीधा बताता हूँ। भोरमदेव का जो क्षेत्रफल है, भोरमदेव का वो एक सौ तिरसठ है, तो तीन आएगा पहला का तो। ठीक, अचानक मार्ग का जो, अचानक मार्ग का जो क्षेत्रफल है वो होगा, आ, एक मिनट ना, वन मिनट, इसको जूम आउट कर लेते हैं। ठीक है, भोरमदेव का क्षेत्रफल कितना है? एक सौ तिरसठ। अचानक मार्ग का कितना है? पाँच सौ बावन। पामेड़ का कितना है? दो सौ पैंसठ। और सेमरसोत का चार सौ तीस। तो इस प्रकार से इसको आप नोट करके रखना या फिर ध्यान में रखना। इसका answer आएगा ऑप्शन नंबर बी। और सबसे पुराना अभ्यारण्य कौन सा है? सीता नदी, उन्नीस सौ चौहत्तर। कुल कितने अभ्यारण्य हैं? ग्यारह। और सबसे नया को ध्यान में रखना, सबसे नया कौन सा है? भोरमदेव। ठीक है, ज़्यादा लेट हो जाएगा नहीं तो इसमें बहुत सारे हम लोग फैक्ट को जोड़ सकते थे। ठीक है, आगे जैसे भी वीडियो रहेगा उसको धीरे धीरे हम लोग पढ़ाएंगे। ओके, फिर से बताना है वन्य जीव संरक्षण स्थल दिया और जिला दिया है, तो बताना है कौन सा कहाँ पर आपको प्राप्त होगा। कुटरू गेम सेंचुरी, कौन सा? कुटरू गेम सेंचुरी, तो ये आपको मिलेगा बीजापुर में, तो चौथा, पहला का चौथा। ओके, तितली पार्क, तितली पार्क कहाँ है भैया? तो तितली पार्क मिलेगा आपको बस्तर में, तो दो बी का एक। ओके, मॉरिन फॉसिल पार्क, तो ये आपको मिलेगा दो, मतलब कोरबा में, कोरबा में। और जंगल सफारी मिलेगा आपको राय, रायपुर में, तो ये हो जाएगा तीन। तो इसका answer आएगा चार एक दो तीन, चार एक दो तीन कहाँ है? चार एक दो तीन, ऑप्शन नंबर सी। हरियर छत्तीसगढ़ योजना कब प्रारंभ हुआ, कब अस्तित्व में आया? तो ये अस्तित्व में आते हैं दो हज़ार दस को। तो हरियर छत्तीसगढ़ योजना कब अस्तित्व में आया? दो हज़ार दस को। ठीक है, निःशुल्क चरण पादुका योजना का प्रारंभ कब हुआ? उसी के परिप्रेक्ष्य में अगला क्वेश्चन बता दीजिए। तो ये प्रारंभ होता है दो हज़ार छह को। तो इसका answer क्या आएगा? ऑप्शन नंबर बी। देखिए, हर, हर एक प्रश्न में आपको कठिनाइयाँ नहीं होंगी, कुछ प्रश्न को आप लॉजिकल वे में बना सकते हैं और कुछ का answer बहुत आसान होगा। तो मॉडरेट टू डिफिकल्ट जाएगा, तो हर क्वेश्चन डिफिकल्ट होगा ऐसा कुछ नहीं है। अब आपको बताना है तमोर पिंगला वन्य अभयारण्य के संबंध में कुछ कथन दिया हुआ है जिसमें कौन सा सही है ये आपको बताना है।
ओके, अगर मैं बात करूँ तो ये मान लो हमारा उत्तर छत्तीसगढ़ है, ठीक है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा कौन सा जिला, नया जिला महेंद्रगढ़ चिरमिरी। यहाँ पर आपको कोरिया मिल जाएगा, यहाँ पर आपको मिल जाएगा सूरजपुर, फिर बलरामपुर, यहाँ पर आपको अंबिकापुर, और ये कौन सा रहा, जशपुर। तो ये वाला जो क्षेत्र है ना सूरजपुर वाला, तो सूरजपुर में प्राप्त होता पाया जाएगा कौन सा, तमोर पिंगला, बिल्कुल सही। ये झारखंड को टच करेगा क्या, बिल्कुल नहीं। तो ये वाला हिस्सा बलरामपुर टच करता है, लेकिन ये सूरजपुर वाला क्षेत्रफल नहीं, तो ये बिल्कुल गलत है दूसरा। और जहां जहां दो गलत हो उसको आप काट देना। उत्तर प्रदेश का गोविंद वल्लभ पंत सागर इसी अभ्यारण्य से गुजरता है। तो थोड़ा इसको जब डिटेल में करेंगे ना, जब आप उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में पढ़ते हैं तो आपको समझ आएगा कि ये कथन बिल्कुल सही है भैया, ये कथन सही है। तो इसका answer क्या आएगा, ऑप्शन नंबर एक और तीन। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि तमोर पिंगला का जो क्षेत्रफल है, सबसे पहले गठन के बारे में बात करूं, स्थापना, तो ये उन्नीस सौ अठहत्तर में होता है। एक चीज इसी के साथ एक और अभ्यारण्य का गठन होता है बलरामपुर में, सेमरसोत, सेमरसोत, ठीक। क्षेत्रफल के बिहाफ से छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है तमोर पिंगला। कितना है भैया क्षेत्रफल, जीरो छः सौ आठ वर्ग किलोमीटर, ठीक। और ये किस लिए प्रसिद्ध है, ये प्रसिद्ध है नीलगाय के लिए। तो ये कुछ फैक्ट को ध्यान में रखना। ओके, दो हज़ार एक में जो वन नीति आया था उसके बारे में कुछ बात करते हैं। ओके, बताते हैं, देखते हैं कौन सा कथन सत्य है, देखेंगे। पूर्व सरकार द्वारा बनाए गए जो राजस्व ग्रामों को वन ग्राम में परिवर्तित करना, ये प्रावधान था क्या? ऐसा कोई प्रावधान नहीं था। अगर आप वन नीति दो हज़ार एक को पढ़ते हैं तो आपको समझ आ जाएगा। तो पहला तो गलत हुआ, ठीक। उसके बाद लघु वनोपज और औषधिक पौधे को संरक्षित और संवर्धित करना, ये इसका उद्देश्य है। और वन क्षेत्र में कृषि वानिकी कार्य को बढ़ावा देना, ये भी उद्देश्य इनका सही है। तो दो और तीन सही है और एक गलत है, तो इसका answer क्या आएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है। यूएनडीपी परियोजना के अंतर्गत छह सात औषधि पौधा संस्करण क्षेत्र, जिसको क्या बोला जाता है, एम पी सी ए में शामिल किया गया है। तो किन्हें शामिल नहीं किया गया है, तो आपको बताना है इसका answer. देखिए, मैं आपको ये जो क्षेत्र के बारे में बात कर रहे हैं ना कि औषधि पौधा संरक्षण क्षेत्र में कौन कौन सा शामिल है, मैं बता देता हूँ, फिर आपको यहाँ से एलिमिनेट कर लेंगे उसको। पहला तो बस्तर नाम याद रखना, बस्तर एक, ठीक। दूसरा याद रखना धमतरी, धमतरी। तीसरा ध्यान में रखना खैरागढ़, खैरागढ़। चौथा याद रखना आप मरवाही, मरवाही, ओके। पांचवा ध्यान में रखना सरगुजा, सरगुजा, ओके। उसके बाद दक्षिण कोंडागांव और एक जसपुर है, जसपुर और दक्षिण कोंडागांव, कोंडागांव। तो कुल मिला के सारे हैं। और कौन सा इसमें खैरागढ़, मरवाही और बस्तर तो दिख रहा है। भानु प्रताप के बारे में मैंने कुछ बोला क्या नहीं, तो इसका answer क्या आएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। प्रदेश में सर्वश्रेष्ठ सागौन वृक्ष कहाँ प्राप्त होते हैं, कहाँ पाए जाते हैं, तो इसका answer आपको पता होगा, उम्मीद है, कुरसेल घाटी या खुरसेल घाटी भी बोला जाता है, खुरसेल घाटी, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको हम लोग रखते हैं। बाकी पच्चीस क्वेश्चन को नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अच्छा लगे तो कृपा करके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। God bless you all.